नमस्कार, LEARNING MANTRA के Dainik manthan कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विवेक मिश्र। हमारा आज का विषय है फेसबुक निगरानी बोर्ड। फेसबुक निगरानी बोर्ड एक स्वायत्त निकाय है। यह बोर्ड फेसबुक या इसके फोटो शेयरिंग प्लेटफॉर्म इंस्टाग्राम द्वारा किसी व्यक्ति के कंटेंट को शेयर करने या न करने के निर्णय की जांच करके उसके संदर्भ में निर्णय लेता है। जांच के दौरान इसके द्वारा दिए गए निर्णय फेसबुक के लिए बाध्यकारी होते हैं। यह किसी मामले के संदर्भ में या फेसबुक द्वारा अनुरोध करने पर फेसबुक की कंटेंट पॉलिसी में परिवर्तनों की अनुशंसा भी कर सकता है, लेकिन इस तरह की अनुशंसाएं फेसबुक के लिए बाध्यकारी नहीं होती। निगरानी बोर्ड को फेसबुक के सुप्रीम कोर्ट के रूप में भी जाना जाता है। इसकी घोषणा साल 2018 में की गई थी, जबकि 22 अक्टूबर 2020 से इसने आधिकारिक तौर पर काम करना शुरू किया। निगरानी बोर्ड में किसी भी मामले की जांच एक 5 सदस्यीय पैनल द्वारा की जाती है। इनमें से एक सदस्य उस भौगोलिक क्षेत्र से होता है जहां से संबंधित मामले की जांच की जा रही होती है। हाल ही में बोर्ड ने फेसबुक द्वारा तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के फेसबुक पेज को ब्लॉक करने संबंधी निर्णय को बरकरार रखा है। फेसबुक या इंस्टाग्राम के साथ-साथ इनके उपयोगकर्ता किसी शिकायत की स्थिति में जांच के लिए मामलों को बोर्ड के पास भेज सकते हैं। निगरानी बोर्ड की स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए फेसबुक ने 130 मिलियन डॉलर के आरंभिक वित्तीयन से एक अपरिवर्तनीय ट्रस्ट का गठन भी किया है। फिलहाल आज के Dainik manthan कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।